दोस्तों, अब चाइना ने अपने उस हथियार को मैदान में उतारने की तैयारी शुरू कर दी है, जो चाइना के पड़ोसी देशों को बहुत ही ज़्यादा भारी पड़ने वाला है। दरअसल इस समय चाइना एक Stealth Bomber को बनाने की कोशिश में लगा हुआ है। इस Stealth Bomber का नाम H20 होने वाला है और अब इसी बॉम्बर को लेकर पीपल लिबरेशन आर्मी के air force vice commander Wang Wei की तरफ़ से बताया गया है कि चाइना जल्द ही H20 bomber को अब रिवील करने वाला है। इस बॉम्बर पर चाइना ने 2016 में ही काम करना शुरू किया था और 2018 में कुछ रिपोर्ट्स में बताया गया था कि इस बॉम्बर पर चाइना जोरों शोरों से काम कर रहा है। 2022 में इस बॉम्बर को लेकर बताया यह जा रहा था कि चाइना अब जल्द ही 2022 में इस बॉम्बर की फ़र्स्ट फ्लाई को कंडक्ट करेगा, लेकिन एक्चुअल में ये चीज़ पॉसिबल नहीं हो पाई। इस समय देखा जाए तो भारत के पास एक भी बॉम्बर मौजूद नहीं है, क्योंकि भारत का मानना है कि बॉम्बर हमारी सेनाओं के लिए इस समय ज़्यादा यूजफुल नहीं है, क्योंकि जो बॉम्बर होते हैं उनकी स्पीड काफ़ी कम होती है, जिस कारण इन बॉम्बर को डिफेंस सिस्टम की मदद से मारकर आसानी से गिराया जा सकता है। इस समय देखा जाए तो भारत के पास S four hundred defence system मौजूद है, जिसकी मदद से हम काफ़ी आसानी से 400 किलोमीटर पहले ही दुश्मन देश के बॉम्बर को मारकर गिरा सकते हैं। लेकिन अगर बॉम्बर के अंदर 400 किलोमीटर रेंज से ज़्यादा लंबी दूरी तक मार करने वाली मिसाइल लगी होगी तो उस कंडीशन में बॉम्बर डिफेंस सिस्टम की रेंज में आने से पहले ही हमारे डिफेंस सिस्टम के ऊपर लॉन्ग रेंज की क्रूज मिसाइल को लॉन्च कर देगा, जिस कारण हमारा डिफेंस सिस्टम ही तबाह हो जाएगा। ऐसा मैं इसलिए भी बोल रहा हूं क्योंकि इस समय ज़्यादातर देशों की तरफ़ से ऐसी क्रूज मिसाइलों को भी बनाया जा रहा है जिनकी रेंज 1500 किलोमीटर के आसपास हो। लेकिन जो ये लॉन्ग रेंज की क्रूज मिसाइल होती हैं, इनमें सबसे बड़ी दिक्कत यह होती है कि इन मिसाइलों को हम अपने फाइटर जेट में नहीं लगा सकते हैं, क्योंकि ये मिसाइल वज़न में बहुत ही ज़्यादा भारी होती है, जिस कारण फाइटर जेट इन मिसाइलों को अपने साथ में लेकर नहीं जा सकते हैं। वहीं पर अगर बॉम्बर की बात की जाए तो बॉम्बर अपने साथ में ऐसी बहुत सी मिसाइलों को लेकर जा सकते हैं। और इस समय जो चाइना की तरफ़ से H20 bomber बनाया जा रहा है, इस बॉम्बर को चाइना B2 bomber की कॉपी करते हुए बना रहा है। चाइना का ये H20 bomber एक सुपरसोनिक बॉम्बर होने वाला है, जिसकी रेंज पिचासी किलोमीटर के आसपास होने वाली है। और अगर चाइना इस बॉम्बर की इसी साल भी फ़र्स्ट फ्लाई करा देता है तो उसके बाद इस बॉम्बर की कुछ दिनों तक टेस्टिंग की जाएगी। और उम्मीद इस बात की है कि चाइना इस बॉम्बर को ढाई से तीन सालों बाद ही मास प्रोडक्शन में लेकर जाएगा। और जैसे ही इस बॉम्बर का प्रोडक्शन चाइना की तरफ से शुरू कर दिया जाएगा, उसके बाद भारत और दक्षिणी चीन सागर में सभी देशों की टेंशन बहुत ही ज्यादा बढ़ जाएगी। लेकिन आप कहेंगे कि भारत भी तो ओरा बॉम्बर को बनाने की कोशिश में लगा हुआ है। बात आपकी बिल्कुल सही है, लेकिन हमारे ओरा बॉम्बर को प्रोडक्शन में जाने में अभी 10 से 15 सालों का समय लग जाएगा। और अब से कुछ ही समय पहले कुछ रिपोर्ट्स में यह भी दावा किया जा रहा था कि अमेरिका अपने सिक्स जनरेशन के B twenty one bold raider bomber का मास लेवल पर प्रोडक्शन कर कर अपने फ्रेंडली कंट्रियों को एक्सपोर्ट करेगा। और अगर भारत की तरफ से अमेरिका के B twenty one raider bomber को खरीद लिया जाता है तो फिर चाइना के लिए बड़ी दिक्कत खड़ी हो जाएगी। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि क्या हमको अमेरिका से B twenty one raider bomber लेना चाहिए, हाँ या फिर ना। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.